हेलो एवरीवन, लास्ट हमने डिस्कस किया था Elementary फंक्शंस में जो एनालिटिक Elementary फंक्शंस है उसमें लॉगरिथमिक फंक्शन और एक्सपोनेंशियल फंक्शंस के बारे में। आज हम बात करेंगे trigonometric फंक्शंस। कौन कौन से एनालिटिक Analytic function होते हैं जो trigonometric हैं, ठीक है ना, उनको देखते हैं। तो ये सारा Engineering Mathematics का ही पार्ट है बेसिकली। सो, जैसे कि हमारे पास रियल के अंदर हम बात करें sine x, cos x, tan x, ये सारे जो होते हैं secant x and cosecant x. इसी तरह से हमारे कॉम्प्लेक्स में भी होते हैं, लेकिन माइनर डिफरेंस उसके अंदर ये है कि जैसे हम अभी मैंने बात की थी लास्ट लेक्चर में कि uh, जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है वो कॉम्प्लेक्स में हमारा नॉन पीरियोडिक होता है, जबकि uh, अगर हम बात करें कॉम्प्लेक्स के अंदर तो पीरियोडिक होता है, रियल के अंदर हमारा वो नॉन पीरियोडिक होता है। इसी तरह से कुछ प्रॉपर्टीज़ जो है हमारी कॉम्प्लेक्स फंक्शन की, trigonometric कॉम्प्लेक्स फंक्शन की डिफरेंट हो जाती हैं कंपेयर टू Real Analysis में अगर हम बात करते हैं trigonometric फंक्शंस की, ठीक है बात। सो, uh, सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर कि sine x and cos x, इसमें तो साइन एक्स हो या साइन जेड और कॉस जेड, पहले तो हम ये लिख लेते हैं कि हमारे पास कोई भी एक वेरिएबल है जेड, जेड मान लेते हैं कोई हमारा ये complex variable, let z be a complex variable. क्यों हम क्योंकि कॉम्प्लेक्स में ही बात कर रहे हैं आजकल हम, तो कॉम्प्लेक्स की ही बात करेंगे, कॉम्प्लेक्स वेरिएबल, ठीक है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी कॉम्प्लेक्स वेरिएबल होता है या कॉम्प्लेक्स नंबर जिसको हम कहते हैं, तो z equal to ये x plus i y type के होते हैं, ठीक है, जहाँ पर x रियल पार्ट होता है और ये इसका इमेजिनरी पार्ट होता है। हालांकि x और y दोनों रियल हैं, लेकिन ये वाला पार्ट इसका इमेजिनरी पार्ट कहलाता है, ये वाला पार्ट, और इतना पार्ट जो है ये रियल पार्ट कहलाता है, ओके। जबकि x और y दोनों ही रियल हैं यहाँ पर, लेकिन i के साथ में अगर y आ जाएगा तो इमेजिनरी पार्ट कहलाएगा। तो जैसे हम वहाँ पर sine x cos x define करते हैं, उसी तरह से यहाँ पर भी हम साइन एक्स, साइन जेड और कॉस जेड डिफाइन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर डिफरेंस इतना होता है कि जब हम साइन जेड लिखते हैं तो ये बराबर होता है e to the power i z minus e to the power minus k i z upon two, ठीक है, upon two i. And cos z, cos of z ये बराबर होता है हमारा e to the power i z plus e to the power minus k I z upon two. ये बात आपको याद रखनी है दोनों कि एक में हमारे पास नीचे टू आई आता है और माइनस साइन भी आता है साइन वाले में, और कॉस वाले में पॉजिटिव साइन आता है ई की पावर I Z और ई की पावर माइनस I Z के बीच में, और नीचे सिर्फ टू से डिवाइड होता है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। तो ये हमारे दो हो गए कॉस एंड साइन। इसी तरह से अब हमें बाकी का तो पता होना चाहिए कि टेन क्या होता है, कॉट क्या होता है, सीकेंट क्या होता है, कोसीकेंट क्या होता है। सेम वही रिलेशन होते हैं इसमें जो हमारे आ, कह सकते हो आपकी रियल के अंदर होते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं, अगर आपको साइन पता है तो आप कॉसेक एक्स लिख सकते हैं, कोसीकेंट एक्स, कोसीकेंट जेड लिख सकते हैं। ये कितना होता है, वन अपॉन साइन जेड के बराबर होता है। ये सबको पता होना चाहिए, ट्वेल्थ क्लास की, इलेवेंथ क्लास की चीज़ें हैं। इसी तरह से अगर मैं बात करूँ टेन जेड की, टेंजेंट जेड की, तो ये हो जाएगा sine z upon cos z, sine z upon cos z. तो अगर इनकी वैल्यू हम पुट कर दें यहाँ पर, साइन की, साइन जेड की वैल्यू पुट कर दें, कॉस जेड की वैल्यू पुट कर दें, तो टू से यहाँ पर ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से कॉट को लिख सकते हैं, ये भी आपको पता है कॉस जेड बराबर कितना होता है, ये इसका अपोजिट होता है, cos z upon sine z के होता है, ये भी फाइंड कर सकते हैं। और क्या रह गया हमारे पास, सीकेंट रह गया है, सीकेंट जेड, ये वन अपॉन कॉस जेड के बराबर होता है, ठीक है। तो ये सारे trigonometric रेशियो इनको आप लिख सकते हैं, क्योंकि मैंने साइन जेड और कॉस जेड आपको बता दिए हैं, उनकी हेल्प से आप टेन, कॉट, सीकेंट, कोसीकेंट सभी फाइंड कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करते हैं हाइपरबोलिक फंक्शन के बारे में। जैसे कि मैं पहले भी एक दो बार आपको बता चुका हूँ कि हमारे पास कॉस हाइपरबोलिक या sine hyperbolic, tan hyperbolic, cot hyperbolic, ये सभी फंक्शंस होते हैं। अच्छा, ये सारे के सारे जो हम डिस्कस कर रहे हैं ये Analytic function है, ये मैं आपको बता चुका, क्योंकि Analytic function के अंदर ही हम ये सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं बेसिकली। सो चलिए अब हम बात कर लेते हैं जैसे कि कॉस हाइपरबोलिक या साइन हाइपरबोलिक, इस तरह से जो भी फंक्शंस होते हैं। चलिए तो मैं लिखता हूँ सबसे पहले साइन हाइपरबोलिक, साइन एच ऐसे लिखते हैं इसको, साइन हाइपरबोलिक जेड, ठीक है। सो डिफाइन कैसे कर सकते हैं साइन हाइपरबोलिक को, बिल्कुल उसी तरह से डिफाइन कर सकते हैं जैसे कि हम साइन को डिफाइन करते हैं या कॉस को डिफाइन करते हैं, लेकिन बस एक माइनर सा इसके अंदर डिफरेंस आ जाता है हमारे पास। जैसे कि अच्छा, ये सब मुझे अब लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर कि जेड जो है वो हमारा कॉम्प्लेक्स वेरिएबल है, ये आपको पता होना चाहिए। साइन हाइपरबोलिक जेड जो होता है वो बराबर होता है e to the power z minus e to the power minus z upon two. आप देख रहे हो यहाँ पर आई नहीं लिखा है मैंने। एंड कॉस हाइपरबोलिक जेड ये बराबर होता है e to the power z plus e to the power minus z upon two, ये इसके बराबर होता है, ठीक है बात। तो आप दोनों बस एक माइनर फर्क ही देख रहे हैं कि यहाँ पर आई नहीं लगा हुआ है जब हम हाइपरबोलिक फंक्शन की बात करते हैं, इनको हाइपरबोलिक फंक्शन बोलते हैं। चाहो तो आप यहाँ लिख लो these functions, these functions are called complex hyperbolic, complex hyperbolic function, complex hyperbolic, ठीक है। फंक्शन मैंने पहले लिख दिया है तो बार बार फंक्शन लिखने की यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। सो uh, कुछ एक इनमें रिलेशन भी होता है दोनों के बीच में, कॉस हाइपरबोलिक और साइन हाइपरबोलिक एंड कॉ, इसी तरह से sine hyperbolic and cos, sine hyperbolic और साइन, साइन जेड और sine hyperbolic z, cos z, cos hyperbolic z. So जैसे कि आप दो रिलेशन यहाँ पर लिख लो कि जैसे कॉस, कॉस हाइपरबोलिक जेड या कोई कॉस हाइपरबोलिक एक्स लिख लो, ये बराबर होता है जहाँ पर लेकिन एक्स रियल है, यहाँ पर हम रियल की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बराबर होता है हमारे पास कॉस हाइपरबोलिक, हाइपरबोलिक कन्वर्ट हो जाता है I Z में, इसे लिख सकते हो आप आई एक्स, ठीक है। अगर मैंने एक्स लिया है तो एक्स, और अगर वाई लेते हैं तो वाई अकॉर्डिंगली आप लिख सकते हो। इसी तरह से अगर मैं साइन की बात करता हूँ, साइन, साइन आई एक्स की बात करता हूँ मैं, तो ये बराबर हो जाता है आई साइन हाइपरबोलिक एक्स, ठीक है। ये बात ध्यान रखनी है कि यहाँ पर कि एक्स यहाँ पर क्या है, एक रियल है, रियल नंबर है, ठीक है। अगर कॉम्प्लेक्स होता तो मैं इसे जेड से ही डिनोट करता हूँ, यहाँ पर एक्स क्या है हमारा, रियल है। सो, uh, क्या रिजल्ट निकला यहाँ से कि cos I x, cos I x बराबर होता है कॉस हाइपरबोलिक एक्स के एंड साइन आई एक्स बराबर होता है आई साइन हाइपरबोलिक एक्स के, ठीक है। ये भी एज ए रिजल्ट आप याद रख सकते हो। वैसे तो इसको प्रूफ करना बड़ा आसान है, कोई uh, याद रखने की ज़रूरत ही नहीं है इसको, आप चाहो तो एक मिनट से पहले प्रूफ कर सकते हो। ये दो, दो जो रिजल्ट ऊपर लिखे हैं बस ये रिजल्ट यहाँ पे आपको अप्लाई करने हैं और ये दोनों के दोनों रिजल्ट ऑटोमेटिकली प्रूफ हो जाएंगे। चलो मैं कोई एक सा, कोई सा एक इनमें से प्रूफ कर देता हूँ। जैसे अगर मैं पहले वाले को चलो प्रूफ कर लूँ, चलो नेक्स्ट पेज पे करते हैं सॉल्व इसको। तो पहले वाला क्या कहता है हमारे पास, ये था हमारे पास पहला रिजल्ट क्या है एक बार देख लेते हैं, कॉस आई एक्स, ठीक है, कॉस आई एक्स बराबर, कॉस आई एक्स बराबर कितना था भाई हमारे पास, ये था कॉस हाइपरबोलिक एक्स, ये है ना। इसको प्रूफ कर सकते हो, बहुत इजी है प्रूफ करना, कुछ नहीं है। हमें पता है कि कॉस जेड बराबर किसके होता है, अब मैंने रिजल्ट लिखा था I z plus e to the power minus के I Z upon cos case में ऑलवेज नीचे टू आता है, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी चाहिए। और हमारे पास हाइपरबोलिक का फॉर्मूला भी है, हाइपरबोलिक का भी लिख लेते हैं यहाँ पर, कॉस हाइपरबोलिक जेड ये बराबर होता है, इसमें आई नहीं आता बस, e to the power z plus e to the power minus z upon two.
ठीक है, ये हमारे पास कॉस हाइपरबोलिक का फॉर्मूला है। इसी तरह से आ, हम साइन को भी प्रूफ कर सकते हैं, कॉस को भी प्रूफ कर सकते हैं, कुछ इनके अंदर ज़्यादा कुछ ऐसा करने के लिए है नहीं। तो क्या करें इसमें, अगर हम रिजल्ट, अगर हम इसमें वैल्यू पुट कर दें तो ये ऑटोमेटिकली प्रूफ हो जाएगा। देखो क्या करें, अगर मैं क्या करूं, जैसे ये था ना z, अगर मैं यहाँ पर i लगा दूं तो क्योंकि z जब यहाँ पर आ रहा है तब यहाँ पर z आ रहा है, यहाँ पर z आ रहा है, तो तो अगर मैं इसको cos I z कर दूं, थोड़ा समझाने के लिए आपको, तो ये क्या बन जाएगा, e to the power i तो i रहेगा, लेकिन जहाँ z आ रहा है अभी यहाँ पर z होने की वजह से यहाँ पर z आ रहा है, तो I z होने की वजह से यहाँ पर भी I z आएगा, ये आ जाएगा I z plus इसी तरह से e to the power minus i और z की जगह पर क्या आ जाएगा, I z आ जाएगा। ठीक है, मतलब इसका जो भी कुछ एंगल है वो आ गया है अपॉन में टू। तो क्या ये ऐसा नहीं लिखा जा सकता, e to the power i square z plus e e to the power minus के i square z upon two which is equal to e to the power i square की वैल्यू ऑलवेज माइनस वन होती है, इसको याद रखना, i square equal to minus one, iota बोलते हैं इसको। ठीक है, आई को यहाँ पर ये माइनस वन के बराबर होता है, तो ये हो जाएगा माइनस के z plus e to the power i square minus one और माइनस वन पहले से लगा हुआ है, तो e to the power z upon two. ठीक है, अगर आप ध्यान से देखो तो ये किसके बराबर आ गया, कॉस हाइपरबोलिक z के बराबर आ गया। तो क्या इम्प्लाई हो गया यहाँ से, यहाँ से ये इम्प्लाइज हो गया कि कॉस आई जेड बराबर कॉस हाइपरबोलिक जेड के बराबर। ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। उस तरह से आप साइन को ही प्रूफ कर सकते हो, साइन में भी कुछ नहीं है ज़्यादा, बिल्कुल उस तरह से आई आई की जगह पर कॉस कॉस जेड ले लो, उसकी जगह पुट कर लो उठा करके, कॉस जेड की जगह जेड की जगह I Z लिखो, तो ऑटोमेटिकली वही प्रूफ हो जाएगा फिर से। ठीक है बात। इसी तरह से और भी डिफरेंट कई तरह के फॉर्मूले हैं, उन्हें आप प्रूफ कर सकते हो trigonometric में। जैसे कि अगर मैं एक कुछ रिजल्ट, लेकिन आपको इसमें पता होने चाहिए तभी आप इसको प्रूफ कर पाओगे। जैसे कि अगर z हम कोई कॉम्प्लेक्स वेरिएबल ले लें और हम प्रूफ करना चाहें कि साइन z जो होता है, साइन z बराबर sine x cos hyperbolic y और plus i sine i cos x sine hyperbolic y, ये इसके बराबर होता है। इसको प्रूफ करना है, प्रूफ ये क्वेश्चन है, प्रूफ डेट। ठीक है, कैसे कर सकते हो भाई, हमें ये पता है, लेट क्या लिखे हैं, we know that लिखते हैं, we know that We know that, what we know that, we know that z equal to होता है x प्लस आई वाई, ठीक है। अगर मैं साइन की z की जगह पुट कर दूं x प्लस आई वाई, तो यहाँ पर साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला लग जाएगा। साइन ए प्लस बी बराबर क्या होता है, sine A cos B, sine A, A की जगह पर लिखा हुआ है x, sine A cos B, B की जगह क्या लिखा हुआ है I Y, sine A cos B plus cos A sine B, cos x sine I Y, okay, which is equal to sine x cos I Y. अब देखो कॉस आई वाई किसके बराबर होता है, कॉस आई वाई बराबर होता है कॉस हाइपरबोलिक वाई के, ठीक है। अगर z है तो z, y है तो y, plus cos x as it is, sine I Y किसके बराबर होता है, आई साइन हाइपरबोलिक वाई के बराबर होता है, which is equal to sine x cos hyperbolic y. अब ये आई मैं यहाँ पर लगा दूँ स्टार्टिंग में, I plus sine as it is, cos x sine hyperbolic y. तो ये हो गया प्रूफ, ये तो हमें प्रूफ करना था, ये किसके बराबर है, एक्स प्लस वाई जेड के बराबर, तो साइन जेड बराबर ये हमने यहाँ पर प्रूफ कर दिया कि साइन जेड बराबर जो होता है वो sine x cos hyperbolic y and I cos hyperbolic y sine y के बराबर होता है। इसी तरह से डिफरेंट रिजल्ट्स, डिफरेंट क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हो। सिर्फ यही एक डायरेक्ट मेथड है कुछ, लेकिन इसमें आइडेंटिटी जो है ना ये आपको पहले पता होनी चाहिए। इस तरह से आप कॉस वाले को प्रूफ कर सकते हो कि कॉस, अगर हम लिखूँ यहाँ पर कि कॉस, कॉस जेड बराबर आपको प्रूफ करना है, ये क्या, ये आपको क्या प्रूव करना है कि कॉस जेड बराबर होता है हमारे पास कॉस एक्स और कॉस हाइपरबोलिक वाई माइनस के I sine x sine hyperbolic y, ये इसके बराबर होता है। सिंपल वैसे ही करो, इसमें कुछ नहीं करना है। इसको, इसको सॉल्व कैसे करना है, इसको प्रूव करने के लिए सिंपल आपको पता है z बराबर x प्लस आई वाई होता है, पुट कर दो तो कितना हो जाएगा, cos x plus I Y हो जाएगा। अब इसमें फॉर्मूला लगा दो cos A plus B का, cos A plus B का फॉर्मूला क्या होता है, cos A cos B, B की जगह कितना आएगा, आई वाई आएगा, cos A cos B plus sine A sine B, तो साइन एक्स और साइन वाई, वाई की जगह कितना आएगा, आई वाई आएगा, ठीक है, क्योंकि इसको हमने ए मान लिया है, इसको बी मान लिया है और इसमें हमने फॉर्मूला लगा दिया कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला, ये आइडेंटिटी होती है, cos A cos B plus sine A sine B. तो भाई कॉस एक्स तो रियल एज इट इज रहेगा, कॉस आई वाई कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस हाइपरबोलिक वाई के बराबर प्लस साइन एक्स तो एज इट इज रहेगा, साइन हाइपरबोलिक वाई किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा आई Sine sorry sine i y किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा sine i sine hyperbolic y के बराबर। तो इसे आप लिख सकते हो cos x cos hyperbolic y plus i starting में लिख देते हैं, ठीक है। और इसमें इसमें एक माइनस साइन की प्रॉब्लम आ रही है ना, माइनस साइन कहाँ चला गया ये देखो, क्योंकि प्रूफ हमें क्या करना है कि बीच में माइनस आना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है कि इसमें से माइनस हमारा कहाँ चला गया। माइनस देखो भाई, ये तो हमने सही कर दिया कि cos x sine hyperbolic y and ये भी ठीक कर दिया हमने, ये सारा तो ठीक किया है ना। देखो फिर इसमें एक साइन की प्रॉब्लम, माइनस कहाँ चला गया, कॉस ए प्लस बी बराबर cos A cos B plus cos A cos B plus sine A sine B, यही फॉर्मूला नहीं नहीं देखो यहाँ फॉर्मूले में माइनस होता है साइन, फॉर्मूले में यहाँ पर होता है माइनस, ये यहाँ पर गड़बड़ी है, यहाँ पर होता है माइनस, ठीक है। अगर यहाँ माइनस होता है तो यहाँ प्लस होता है, यहाँ प्लस होता है तो यहाँ पर यहाँ पर आइडेंटिटी माइनस होता है, जब यहाँ माइनस होगा तो यहाँ पर भी माइनस हो जाएगा एंड then यहाँ पर भी माइनस हो जाएगा। ओके, तो हमने इसमें माइनर कनेक्शन कर लिया यहाँ पर, तो ये हो गया आई तो एज इट इज रहा, ये हो गया sine x as it is और ये हो गया हमारे पास कॉस हाइपरबोलिक वाई, ये हो गया proof. Cos x plus i y को मैंने लिख दिया जेड अगेन, तो ये हमें प्रूफ करना। इसी तरह से डिफरेंट आइडेंटिटीज को हम प्रूफ कर सकते हैं, बस हमें ये याद होनी चाहिए कि आ, हम साइन को एंड कॉस को हाइपरबोलिक में और साइन जेड और साइन हाइपरबोलिक जेड में क्या रिलेशन है, इस तरह से sine cos z and cos hyperbolic z में क्या रिलेशन है, इस तरह का अगर पता है हमें तो इसको प्रूफ करना बहुत ईजी है। सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको। फिर भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड uh, ये इससे रिलेटेड और क्वेश्चंस को आप ज़्यादा से ज़्यादा बुक से सॉल्व करें, ठीक है। ओके गाइज, आज इतना ही करते हैं। Thank you so much.